हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंकित और आज मैं आपको बताऊंगा Indian coast guard की जीरो वन दो हज़ार बाईस की जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुकी है। ये आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। असिस्टेंट कमांडर के लिए ये पोस्ट निकली, टेक्निकल बेस है जो जीरो वन दो हज़ार बाईस। इसकी ऑनलाइन फॉर्म की डेट है चार जुलाई से चौदह जुलाई तक दो हज़ार इक्कीस, यानी अगले महीने से स्टार्ट होने वाले है। उसका एडमिट कार्ड जो है बीस जुलाई को रिलीज़ होने वाला है। और इसकी जो एलिजिबिलिटी है जनरल ड्यूटी के लिए आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, इंजीनियरिंग डिग्री के लिए सिक्सटी परसेंट मिनिमम होना चाहिए। मैथमेटिक्स या फिजिक्स में आप कर सकते हो, या फिर टेंथ ट्वेल्व और उसके बाद कोई भी आप तीन साल का कोई कोर्स होगा वो भी आप एलिजिबल हो। टेक्निकल बेस जो है इंजीनियरिंग एंड इलेक्ट्रिकल के लिए इसमें सिक्सटी परसेंट आपको इंजीनियरिंग डिग्री में पास होना चाहिए, जिसमें इंजीनियरिंग ब्रांच जो है इसमें नावल आर्किटेक्चर, मैकेनिकल ये सब है। और इलेक्ट्रिकल ब्रांच में जैसे electrical, electronics, electronics and communication, power electronics, ये सब जो डिग्री वाले स्टूडेंट है वो सब एलिजिबल है। इसमें आपको सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए। और यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है एस सी एस टी के लिए पाँच साल और ओ बी सी के लिए तीन साल। और यहाँ पे वैकेंसी दी है जो असिस्टेंट कमांडर जीरो वन दो हज़ार Batch की, आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। जो यहाँ पे वैकेंसी है जीडी के लिए टोटल चालीस है और कैटेगरी वाइज देखेंगे तो आप एससी के लिए छः, एसटी के लिए तेरह ऐसे दी हुई है। टेक्निकल है इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल के लिए टोटल वैकेंसी है दस और कैटेगरी वाइज है एससी के लिए दो और एसटी के लिए एक ऐसे दी हुई है। अदर कैटेगरी और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन और under section, under reserve category को दिया हुआ है। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वैकेंसी। ये कुछ एडिशनल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। आप अगर फाइनल ईयर में हो या फाइनल सेमेस्टर में हो तो आपका एक, आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो। तो ये एक अच्छे है। और यहाँ पे जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होने वाला है चार जुलाई से और इसकी लास्ट डेट जो है चौदह जुलाई।
2021। तो इसके लिए आपको आपका जो ईमेल आईडी है, डेट ऑफ बर्थ है, टेंथ क्लास की पासिंग सर्टिफिकेट या फिर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो मार्कशीट है वो भी आपको चाहिए साथ में, क्योंकि ऑनलाइन फिल करना उस समय ये लगता है। साथ ही आपका जो पर्सनल ईमेल आईडी और आपका पर्सनल मोबाइल नंबर, इसकी भी ज़रूरत है। और आपको ये फॉर्म भरने के लिए आपको ऑनलाइन जो इनकी वेबसाइट है join Indian coast guard dot G O V dot in, इस वेबसाइट पे जाके आपको ये फॉर्म फिल करना होगा। आपको अभी से ये फिल नहीं करना है क्योंकि इसकी डेट आने की है, जो डेट है चार जुलाई, ये आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। ओपनिंग एप्लीकेशन will be चार जुलाई टू टू थाउजेंड ट्वेंटी वन से स्टार्ट होने वाली है और उसकी क्लोजिंग डेट जो है चौदह जुलाई। और यहाँ पे उन्होंने दिया है कि एडमिट कार्ड जो भी है प्रिंट करने के लिए बीस जुलाई को एडमिट कार्ड भी आ जाएगा। तो ये एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी होने वाली है। ये कुछ उन्होंने जोन वाइज उन्होंने दिया हुआ है, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, नोएडा, उनका जो सेंटर होता है, उनका जो होम सेंटर, उनका एड्रेस दिया हुआ है यहाँ पे। और इसकी सिलेक्शन कैसी होंगी, क्या होगा, उसके बारे में भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनको आपके मेल आईडी पे मैसेज आ जाएगा। जो और जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट रहेंगे वो जो एग्ज़ाम हो गया ऑनलाइन उसके बेस ही होंगे। जो परसेंटेज आपको हायर मिल रहेंगे, जिसको ज़्यादा मिलेंगे हाई, वही उनका सिलेक्शन हो जाएगा। और जो जिनकी डिग्री 2020 या 2021 में पास होने वाले हैं वो सब इसके लिए एलिजिबल होंगे। तो एलिजिबल होने के लिए आपको जो आपकी डिग्री है वो आपको शो करना पड़ेगा जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहेगा तब। तो इसके लिए ये आप फॉर्म फिल करते समय आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कीजिए ताकि आपको बाद में कोई ये दिक्कत ना हो।
स्टेज टू की जो एग्ज़ाम रहेगी उसमें आपका जो कट ऑफ़ रहेगा उसके हिसाब से आपका ये हो जाएगा। कुछ अदर डॉक्यूमेंट्स जो लगने वाले हैं इस फॉर्म फिल करने के लिए, जैसे कि दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की, फिर आपकी डिग्री के मार्क मार्कशीट्स या फिर डिग्री, वो सब यहाँ पे लगने वाले हैं। ये कुछ उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस है जो आपको आप पीडीएफ में देख सकते हो। जो मैं पीडीएफ जो है नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दी हुई है हमारा Telegram channel anything learn twenty four into seven, वहाँ पे आप जाकर ये डाउनलोड कर सकते हो। और जो यहाँ पे दिया हुआ है उन्होंने कि ट्रैवल अलाउंस जो है, ट्रैवल अलाउंस भी देने वाले हैं अगर आप ट्रैवल करते हो, आते हो तो एग्ज़ाम के लिए। और ये कुछ सैलरी की डिटेल्स यहाँ पे उन्होंने दिए हुए है, जो असिस्टेंट कमांडर के लिए कितना है, डिप्यूटी कमांडेंट के लिए कितना है, कमांडर जेजी के लिए कितना है, कमांडर डिप्यूटी इंस्पेक्टर जनरल के लिए कितना है, इंस्पेक्टर जनरल के लिए कितना है, एडिशनल डायरेक्टर जनरल के लिए कितना है, डायरेक्टर जनरल के लिए कितना है, ये सब उन्होंने दिया है। और साथ सैलरी के साथ में अदर जो आपको बेनिफिट्स जो है, जैसे कि medical facility, insurance facility, pensions, आपको लीव्स, ये सब वो यहाँ पे दी हुई है। और यहाँ पे उन्होंने फाइनल ये दिया हुआ है। तो इस तरह है ये नोटिफिकेशन है असिस्टेंट कमांडेंट के लिए। तो इस वीडियो में मैं इतना ही कहूँगा, और जानकारी के लिए देखते रहिए। वीडियो पसंद आएगा तो सब्सक्राइब करें। Thanks for the watching video. Thank you.